हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे क्लास थर्ड मैथ्स का chapter 2 fun with numbers. तो देखिए सबसे पहले इसमें है कि गौरी, राधिका और विक्की, इंदिरा, सुनील ये सब इमली कलेक्ट कर रहे हैं। इमली को हम इंग्लिश में कहते हैं टैमरिंड के सीड्स जो हैं, इमली के सीड बीज, सीड होते हैं बीज, ये इमली के बीज कलेक्ट कर रहे हैं। तो dash collected the most seed, सबसे ज़्यादा किसने बीज इकट्ठा किए हैं, तो हमें सबसे ज़्यादा बताना है कि किसने किए हैं। तो देखिए बच्चे क्या क्या बोल रहे हैं कि किसने कितने किए हैं। तो देखिए इंदिरा ने 54 किए हैं, बाकी 42, 47, 38, 24 है ना। तो Indira collected the most seed, सबसे ज़्यादा सीड्स किसने कलेक्ट किए हैं, इंदिरा ने। Sunil will collect dash more seeds to be equal to Vicky. तो सुनील को कितने और कलेक्ट करने पड़ेंगे विक्की के बराबर सीड लेने के लिए। तो सुनील ने किए हैं 38 और विक्की ने किए हैं 42। तो हम लोग कैसे करेंगे, 42 38 में से हम माइनस कर देंगे, तो 42 माइनस 38 तो कितना आ जाएगा, 4 आ जाएगा। तो आ, सुनील को 4 और सीड्स, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, 4। तो सुनील को 4 और सीड्स कलेक्ट करने पड़ेंगे अगर उसे जो है विक्की के बराबर करना है। पहले वाले का आंसर है इंदिरा। दूसरे का है if Radha gets 6 more seeds she will have, अगर राधा के पास, राधा 6 और सीड्स ले लेगी तो उसके पास कितने हो जाएंगे, 30 हो जाएंगे, क्योंकि अभी तक राधा आप अपनी बुक में देख सकते हैं कि राधा ने अभी तक 24 लिए हैं, है ना। How many children have more than 40 seeds, 40 seeds किस, कितने चिल्ड्रन के पास है, 3 चिल्ड्रन के पास जो है 40 सीड्स से ज़्यादा हैं। और dash needs 3 more seeds to have 50, किसको 3 और सीड्स चाहिए 50 करने के लिए, तो देखिए गौरी को, गौरी को 3 और सीड्स चाहिए 50 करने के लिए। Sunil has 2 seeds less than 40 and dash has 2 seeds more than 40। Sunil के पास 2 सीड कम है 40 से, मतलब सुनील के पास 38 सीड हैं। और dash has 2 seeds more than 40, 42 seeds किसके पास हैं, तो देखिए विक्की है ना, विक्की के पास हमारे 42 सीड्स हैं। तो ये हो जाएंगे इंदिरा 4, 33 और गौरी, और फिर लास्ट वाले का हो जाएगा विक्की। तो आप देख सकते हैं सबका, इंदिरा के 54, सुनील के 38, गौरी के 47, राधिका के 24 और विक्की के 42। तो इसके अकॉर्डिंग हमने आंसर दे दिए। नेक्स्ट है डॉट गेम, आपको सर्कल सर्कल बनाने हैं और कुछ नहीं करना है, गोले गोले बनाने हैं इसमें, और कितने सर्कल के अंदर कितने डॉट आए वो आपको काउंट करने हैं बस। फिर धोनी की सेंचुरी, वन डे मैच है, ठीक है, बिटवीन इंडिया और साउथ अफ्रीका, और इसमें कहाँ हो रहा है, गुवाहाटी में। डैश इंडिया बैटिंग फर्स्ट, ठीक है, इंडिया बैटिंग कर रहा है फर्स्ट। धोनी ने 96 रन बना लिए हैं, उसको सेंचुरी कंप्लीट करने के लिए कितने रन चाहिए होंगे? अगर जो है एक ही बॉल बची है तो उसे एक बॉल में कितने रन चाहिए होंगे सेंचुरी कंप्लीट करने के लिए? सेंचुरी में होते हैं 100 रन, धोनी ने 96 बना लिए हैं, सेंचुरी 100, 100 करने के लिए 96 प्लस 4 करना पड़ेगा, तो हमारा क्या हो जाएगा, 100 रन हो जाएंगे। How many run do these players need to complete century? तो हमें कुछ लिस्ट दी हुई है कि ये वाले जो लोग हैं इनको अपनी सेंचुरी कंप्लीट करने के लिए कितने रनों की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये देखिए 93 रन है, 93 से 100 बनने के लिए कितने चाहिए, प्लस सेवन, 93 में आप सेवन प्लस करेंगे तो 100 बन जाएगा, है ना। और 97 में आप 3 प्लस करेंगे तो 100 बन जाएगा। 89 में आप 11 प्लस करेंगे और 99 में प्लस वन। तो इन लोगों को कितने रन चाहिए होंगे, इसको चाहिए होंगे सेवन रन, इसको चाहिए होंगे थ्री, इसको 11 और इसको 1। इतने इतने रन चाहिए होंगे प्लेयर वन को सेवन, प्लेयर टू को थ्री, प्लेयर थ्री को 11, प्लेयर फोर को 1, अपने जो है सेंचुरी को कंप्लीट करने के लिए। ठीक हो गया ये वाला हमारा। अब जो है आगे हम लोग देखते हैं इसमें हम लोगों को ना ब्लैंक्स फिल करने हैं 99 से आगे जो है, जैसे कि 99 को हम नंबर में कैसे लिखते हैं, 99 करके, फिगर में कैसे लिखते हैं, सॉरी फिगर में हम लोग 99 करके लिखते हैं, और वर्ड्स में कैसे लिखते हैं, N I N E T Y और एन I N E कैसे लिखते हैं, nine N I N E T Y ninety और नाइन ऐसे करके हम लोग लिखते हैं, है ना। फिर हम 99 के बाद 100 लिखते हैं, फिर 101, 102। अब हमें फिल द ब्लैंक दिया हुआ है, हमें 102 को फिल करना है, है ना। तो 102 कैसे लिखेंगे, तो सिमिलर देखिए 1 कैसे लिखेंगे, O N E one H U N D R E D hundred, है ना। वन हंड्रेड तो यही हो गया जैसे सबका चल रहा है, और टू है तो टी डब्ल्यू ओ लगा देंगे बस। तो जैसे कि वन हंड्रेड वन था ना यहाँ पे, तो वन और हंड्रेड ऐसे उतार देंगे और इसकी जगह क्या लिख देंगे, टू लिख देंगे, वन ऐसे ही उतार देंगे और हंड्रेड भी ऐसे ही उतार देंगे, ठीक है। अब देखिए one hundred two three four, फिर वन हंड्रेड क्या आएगा, यहाँ पे क्या लिखा है, वन हंड्रेड फाइव लिखा हुआ है ना, यहाँ पे वन हंड्रेड फाइव लिखा है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा वन हंड्रेड फाइव, फिर वन हंड्रेड सिक्स ऐसे, फिर वन हंड्रेड सेवन, तो वन हंड्रेड है ना, वन हंड्रेड आप यहाँ पे लिख दीजिए और फिर seven S E V E N लिख दीजिए। फिर नीचे क्या है वन हंड्रेड एट, तो यहाँ पे वन हंड्रेड एट लिख दीजिए। फिर आगे फिर हमें one hundred nine, one hundred ten, one hundred eleven, तो वन हंड्रेड ट्वेल्व दे रखा है, फिर तो वन हंड्रेड ट्वेल्व आप यहाँ पे लिख दीजिए ऐसे करके। इसी तरीके से सारे फिल करने हैं। तो फिर वन हंड्रेड नाइन्टी एट के बाद क्या आएगा, वन हंड्रेड नाइन्टी नाइन, तो वन हंड्रेड नाइन्टी नाइन ये आया हुआ है। फिर आएगा two two hundred, two hundred one, two hundred one के बाद क्या आता है, टू हंड्रेड टू आएगा। तो क्या लिखेंगे आप, two hundred H U N D R E D hundred और टू, तो क्या हो जाएगा टू हंड्रेड टू। फिर टू हंड्रेड थ्री, फिर क्या आ जाएगा टू हंड्रेड फोर आ जाएगा। फिर two hundred six, two hundred two है ना, हंड्रेड यहाँ पे, और फिर इसके बाद क्या आ जाएगा सिक्स आ जाएगा। ये हो गया, ठीक है।
हाँ अब ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं क्या? ओ two hundred six guess how many to make triple century triple का मतलब होता है तीन टाइम्स तो ट्रिपल सेंचुरी बनाने के लिए आपको थ्री हंड्रेड लाने पड़ेंगे थ्री डबल ज़ीरो अब हमें बहुत सारे प्लेयर्स के स्कोर दिए हुए हैं तो इसके बेसिस पे क्वेश्चन है। C K just miss his century how many runs did he need to make a century तो सी के ने सिर्फ़ सेंचुरी मिस कर दिया है ना? तो सीके ने कितने बनाए थे? 99 बेचारा बताओ। सेंचुरी कैसे मिस हो गई? एक रन से। तो एक रन से सीके की सेंचुरी मिस हो गई। Dash and dash score almost equal runs तो किस किस के जो रन है वो इक्वल बने हैं हमारे? तो कितने इक्वल रन बने हैं हमारे? किस किस के इक्वल आए हैं? तो सी एस और सी के के ऑलमोस्ट इक्वल रन्स है। तो किस किस के? ए एस ए एस और अभी मैं आपको पहले करवा दे रही हूँ, फिर एक बार हम टेबल में देख लेंगे। तो और सी के इन दोनों के ऑलमोस्ट इक्वल रन हमारे बने हैं। ए एस और सी के तो कि ए एस के कितने हैं? हंड्रेड और सी के के कितने हैं? नाइन्टी नाइन तो ऑलमोस्ट हंड्रेड ना, बिल्कुल पास पास तो सी एस और सी के के बिल्कुल पास पास हंड्रेड नाइन्टी नाइन रन है। फिर dash scored a complete century no less no more किसने पूरे हंड्रेड रन बनाए हैं? कंप्लीट सेंचुरी का मतलब पूरे पूरे हंड्रेड ना ही कम, ना ही ज़्यादा। तो किसने पूरे पूरे बनाए हैं? ना ही कम, ना ही ज़्यादा। ए एस ने। तो ए एस ने बनाए हैं, यहाँ पे आप ए एस लिख दीजिए। पूरे पूरे मतलब कंप्लीट सेंचुरी ना ही कम, ना ही ज़्यादा। More run scored by any batsman are सबसे ज़्यादा रन मोस्ट रन सबसे ज़्यादा रन किस वाले उसने बैट्समैन ने बनाए हैं? तो देखिए सबसे बड़ा कौन सा नंबर आ रहा है? वन सेवेंटी एट किसने बनाए हैं सबसे रन सबसे ज़्यादा रन बनाए हैं एम डी ने, है ना? तो देखिए एम डी जो है, यहाँ पर इसने सबसे ज़्यादा रन जो है स्कोर किया है। अब नेक्स्ट है dash and dash have a difference of just one run between them किस किस के बीच में एक ही रन का डिफरेंस है? तो देखिए इनके बीच में सी एस और सी के इन दोनों के बीच में सिर्फ़ और सिर्फ़ एक नंबर का डिफरेंस है, एक रन का। सी एस यहाँ पे भर दीजिए सी के यहाँ भर दीजिए। तो लिख दीजिए सी एस और सी के dash scored more than half and half century तो किसने 150 रन से ज़्यादा बनाए हैं? Score two more than one and half century one and half कितने होते हैं? वन फिफ्टी वन फिफ्टी से टू और ज़्यादा। वन फिफ्टी टू किसने बनाए हैं? तो देखिए वन फिफ्टी टू बनाए हैं के एस पी ने। देखिए वन फिफ्टी टू किसने बनाए हैं? वन फिफ्टी टू बनाए हैं के एस पी ने। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। काउंटिंग इन टेंस तो टेंस में काउंटिंग हमें करके बतानी है। तो जैसे कि यहाँ पे टेन आ रहा है, यहाँ पे ट्वेंटी यहाँ पे थर्टी तो यहाँ पे फोर्टी भर देंगे, ठीक है? यहाँ पे फिफ्टी यहाँ पे सिक्सटी फिर इसी तरीके से इसको थोड़ा और बारीक करके ले लेते हैं, है ना? देखिए यहाँ पे फोर्टी है ना? फिर यहाँ पे फिफ्टी फिर सिक्सटी फिर सेवेंटी एट्टी और फिर नाइन्टी है ना? फिर ये वन हंड्रेड टेन के बाद काउंटिंग इन टेंस करनी है तो वन हंड्रेड टेन के बाद अगर हम टेन प्लस करेंगे तो क्या आएगा? वन ट्वेंटी आ जाएगा। फिर प्लस करेंगे टेन तो वन थर्टी फिर plus ten one forty plus ten one fifty और सॉरी ये लाइन ऐसे बन गई, plus ten one sixty, plus ten one seventy और वन एट्टी ऐसे करके बन गई। फिर टेन टेन में प्लस करना है तो ये थ्री ट्वेंटी हो जाएगा, फिर ये थ्री थर्टी, थ्री फोर्टी ऐसे करके three fifty, three sixty, three seventy, three eighty, three ninety और फोर हंड्रेड। फिर हम लोग सेवन हंड्रेड की लाइन में चल रहे हैं तो सबसे ऊपर क्या आएगा, पहले यहाँ पे सेवन ट्वेंटी है ना तो सेवन हंड्रेड टेन आएगा, सेवन ट्वेंटी, फिर सेवन थर्टी, फिर seven forty, seven fifty, seven sixty, seven seventy, seven eighty, फिर सेवन नाइन्टी और सेवन हंड्रेड। हमने टेन टेन प्लस क्यों किया? क्योंकि काउंटिंग इन टेंस है। किस किसमें काउंटिंग है? काउंटिंग इन टेंस हम लोगों को करनी है, इसलिए हम लोगों ने टेन टेन प्लस किया सब में। फिर काउंटिंग इन फिफ्टीज़, हम लोगों को फिफ्टी फिफ्टी आगे बढ़ना है तो टू हंड्रेड आ गया, टू फिफ्टी आ गया, अब क्या आएगा? थ्री हंड्रेड, क्योंकि टू फिफ्टी में देखिए आपको कैसे करना है, टू फिफ्टी में आप फिफ्टी ऐड करेंगे तो क्या बनेगा, टू फिफ्टी प्लस फिफ्टी बनेगा zero zero zero, five five ten, five plus five carry one, three plus one two, sorry two plus one three, तो थ्री हंड्रेड। फिर थ्री फिफ्टी में आप फिफ्टी ऐड करेंगे तो फोर हंड्रेड बनेगा, फोर हंड्रेड में फिर से आप फिफ्टी ऐड करेंगे तो फोर फिफ्टी बनेगा। आपको सब में फिफ्टी फिफ्टी ऐड करते जाना है। फाइव फिफ्टी में फिफ्टी ऐड करेंगे तो सिक्स हंड्रेड, सिक्स हंड्रेड में फिफ्टी, सिक्स फिफ्टी, सिक्स फिफ्टी में फिफ्टी, सेवन हंड्रेड, सेवन फिफ्टी में फिफ्टी तो एट हंड्रेड हमारा बन जाएगा। तो इस तरीके से ये ज़ीरो है, इस तरीके से हमारा ये टेबल बन जाएगा। फिर नेक्स्ट है how far can you go like this. हम तो बिल्कुल एंड तक जा सकते हैं क्योंकि नंबर्स का तो कोई एंड he नहीं होता, हम लोग तो बढ़ते जाएंगे, नंबर्स भी बढ़ते जाएंगे। What is the biggest number you can call out, आप सबसे बड़ा नंबर कौन सा कॉल आउट कर सकते हैं? तो भाई देखिए इसकी तो कोई एंड he नहीं है कि आप सबसे बिगेस्ट नंबर कौन सा कॉल आउट कर सकते हैं, तो कोई बिगेस्ट नंबर इस तरह से होता ही नहीं है। तो आप वन लाख करोड़ थाउजेंड ऐसे करके बढ़ाई बढ़ाई जा सकते हैं। तो ऐसा कोई ऐसा इनफाइनाइट, आप लिख दीजिए इनफाइनाइट नंबर ऑफ हम बोल सकते हैं। कलर the number, in numbers को आप कलर कर लीजिए इन वाले की हेल्प से, है ना। Find these numbers in the above chart, colour them. तो ग्रीन से आपको कलर करना है वन हंड्रेड फोर्टी, तो ठीक है वन हंड्रेड फोर्टी कहाँ पर है, अब हम लोग आप देख लेते हैं आपके कौन कौन से हैं। तो वन हंड्रेड फोर्टी, तो वन हंड्रेड फोर्टी कहाँ पर है, ये रहा one hundred forty. Two hundred twenty, two hundred two, sorry two hundred two कहाँ पर है, टू हंड्रेड टू ढूंढिए इसमें, तो टू हंड्रेड टू ये रहा, है ना। और two hundred sixty one, two hundred sixty one आपको ढूंढना है, तो टू हंड्रेड सिक्सटी वन भी आप ढूंढ लीजिए, ये रहा। तो इस तरीके से आपको जो है नंबर्स ढूंढने हैं इससे हेल्प से। एक जो इस वाले में लिखे हुए हैं वो ग्रीन वाले से कलर करना है, इसमें जो लिखे हैं वो रेड वाले से, इसमें जो लिखे हैं येलो वाले से। अब ये वाले कैसे करते हैं, देखिए थ्री हंड्रेड लिखा है, उसमें प्लस करना है सेवेंटी, फिर उसके बाद हमें प्लस करना है फोर, तो इन सबको प्लस करेंगे तो four plus zero plus zero हो जाएगा फोर, सेवन प्लस ज़ीरो हो जाएगा सेवन और नीचे उतर के आएगा थ्री, तो कितना बन जाएगा यहाँ पे थ्री हंड्रेड सेवेंटी फोर, ये हमारा बन जाएगा थ्री हंड्रेड सेवेंटी फोर यहाँ पे बन के आ जाएगा। इसी तरीके से six hundred plus fifty plus six, six hundred fifty six, hundred plus fifty plus five तो वन हंड्रेड फिफ्टी फाइव, ऐसे करके फिर आपने बना लिए और फिर ऊपर जो है सर्कल कर दीजिए इनमें ढूंढ करके अलग अलग कलर से जो जो गिवन है। नेक्स्ट है जंपिंग एनिमल्स, तो गबरू, बन, बनी और तरु, तो ये जो हैं वो जंप कर रहे हैं और Gabru jumps on every seven square, मतलब प्लस सेवन सेवन आप ऐड करते जाइए तो गबरू जंप करेगा। फिर बनी एवरी फोर स्क्वायर, तो बनी हर फोर स्क्वायर बाद जंप करेगा, तो गबरू को प्लस सेवन, जैसे गबरू नाइन्टी पे है तो गबरू कहाँ पे जंप करेगा, plus seven, one two three four five six seven, तो यहाँ पहुँच जाएगा। बनी प्लस फाइव पे one two three four five, Bunny यहाँ पे पहुँच जाएगा। और तरु क्या है, फोर पे, फोर आगे जंप कर रहा है, तो तरु यहाँ पर बैठा है तो वन टू थ्री फोर, अच्छा बनु यहाँ, यहाँ पे बैठा है तो वन टू थ्री फोर, तो तरु में आपको प्लस फोर करना है और गबरू में क्या करना है, प्लस सेवन करना है, बनी में प्लस फाइव और तरु में प्लस फोर स्क्वायर्स, ठीक है। तो Gabru start jumping from square number ninety। अब स्क्वायर नंबर नाइन्टी जो है गबरू ने स्टार्ट करना, जंप करना स्टार्ट किया है, तो गबरू पहुंच जाएगा प्लस नाइन नाइन्टी सेवन पे। बनी ने स्टार्ट किया है नाइन्टी नाइन से, तो प्लस फाइव करेंगे तो हमारा हो जाएगा वन हंड्रेड फोर पे बनी पहुंच जाएगा। और वन हंड्रेड सिक्स से तरु ने स्टार्ट किया है, प्लस सिक्स करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, two hundred, sorry one hundred ten पे जो है, तरु पहुंच जाएगा। तो इस तरीके से ये वाला हो गया, ऐड करते जाना है बस। आप Gabru and Bunny both jumped on square one hundred four dash and dash, तो मैंने आपको ऊपर बता दिया है। फिर फाइंड आउट करना है कि त-, तरु और बनी ऑन स्क्वायर्स डैश डैश, तो तरु और बनी किस तरीके से जो है वो जंप करते जा रहे होंगे। तो, इसमें आगे आप लोग कर सकते हैं, जैसे कि तरु और बनी कैसे कैसे, तरु कितना कर रहा था, तरु कर रहा था प्लस सेवन और बनी कर रहा था, सॉरी सॉरी तरु कर रहा था प्लस फोर और बनी कर रहा था फाइव। तो तरु बनी किस तरीके से जो है करते जाएंगे स्क्वायर पे जंप, तो वन हंड्रेड, पहले एक बार वन हंड्रेड फोर्टीन पर तरु बनी मिल करके वन हंड्रेड फोर्टीन पर फाइव प्लस फोर नाइन, फिर वन हंड्रेड, पहले वन हंड्रेड फोर्टीन पे आ जाएगा यहाँ पे, फिर one hundred thirty four plus plus nine करते जाना है, one hundred, sorry plus plus ten करते जाना है, दोनों मिला के टेन हो जाएंगे, वन हंड्रेड फिफ्टी फोर और फिर उसके बाद वन हंड्रेड सेवेंटी फोर पे जो है हम पहुंच जाएंगे। One hundred fourteen, one thirty four, one fifty four, one seventy four. Is there any square where all the three bunny jump? तो हाँ देखिए सब, जो तीनों के तीनों बनी हैं वो जंप करेंगे वन हंड्रेड सेवेंटी फोर वाले स्क्वायर पे। आप लोग प्लस काउंट करके देख सकते हैं, इजीली समझ में आ जाएगा। Guess how will You guess how will all the sorry guess who will find in the least jumps dash in how many jumps. तो गबरू को हम लोग कम से सबसे लीस्ट, क्योंकि सबसे कम कूद रहा है वो, तो सबसे कम जंप में फाइंड कर लेंगे। और कितने जंप में, ट्वेल्व जंप में हम जो है उसको सॉरी फिनिश कर लेगा। सॉरी गबरू सबसे ज़्यादा कर रहा है ना, इसलिए वो सबसे कम जंप्स में फिनिश कर देगा, या फिर वो सबसे आगे है। तो देखिए गबरू कहाँ पर बैठा हुआ है, गबरू कहाँ बैठा है, यहाँ पे। और फिनिश करने के लिए उसको कितने जंप्स चाहिए, सेवन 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 करते करते वो आगे तक बढ़ता जाएगा, इसलिए वो जल्दी से फिनिश कर जाएगा। तो ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं था, आप प्लस प्लस करके एग्जाम में इस तरीके के क्वेश्चंस नहीं आते, एग्जाम में तो आपको प्लस माइनस ये सब करने के लिए आएगा। तो इसमें क्या करना है, टू स्टेप फॉरवर्ड। फॉरवर्ड का मतलब होता है आगे, आपको आगे बढ़ना है दो स्टेप्स, ठीक हो गया। तो वन हंड्रेड फोर में आपने टू प्लस किया तो वन हंड्रेड सिक्स आ गया, वन हंड्रेड सिक्स में आप प्लस टू करेंगे तो क्या आ जाएगा, वन हंड्रेड एट। फिर इससे आगे आप कैसे बढ़ेंगे, ये देखिए वन हंड्रेड एट में आप टू प्लस करेंगे तो one hundred ten, one hundred ten में टू प्लस करेंगे वन हंड्रेड ट्वेल्व, फिर वन हंड्रेड फोर्टीन और फिर वन हंड्रेड सिक्सटीन। आप प्लस टू करते जा रहे हैं। टू स्टेप बैकवर्ड, बैकवर्ड मतलब पीछे, तो टू सिक्सटी टू से फिर दो कदम पीछे जाएंगे तो टू सिक्सटी, टू सिक्सटी से दो कदम पीछे जाएंगे तो two fifty eight, two fifty eight से दो कदम पीछे जाएंगे टू फिफ्टी सिक्स, फिर दो कदम पीछे जाएंगे टू, सॉरी ये तो पूरा खराब हो गया, टू, टू फिफ्टी एट से दो कदम पीछे तो two minus two fifty six. तो देखिए टू फिफ्टी एट से आप टू माइनस कर दीजिए तो एट में से टू माइनस गया सिक्स और बाकी टू और फाइव तो ऐसे उतर जाएगा। फिर टू फिफ्टी सिक्स में से टू माइनस करेंगे तो टू फिफ्टी फोर, फिर इसमें से फिर से टू माइनस करेंगे तो टू फिफ्टी टू, इसमें से फिर माइनस करेंगे तो टू फिफ्टी, ऐसे करके टू टू करके माइनस करते जाना है। टेन स्टेप फॉरवर्ड, फॉरवर्ड मतलब आगे, तो दस दस ऐड, वन हंड्रेड टेन के बाद वन ट्वेंटी, वन ट्वेंटी के बाद वन थर्टी, वन थर्टी के बाद वन फोर्टी, फिर वन फिफ्टी, फिर वन सिक्सटी, फिर वन सेवेंटी। फिर टेन स्टेप बैकवर्ड मतलब टेन टेन माइनस, तो टू हंड्रेड के बाद वन नाइन्टी, फिर वन एटी, फिर उसके बाद वन सेवेंटी, उससे फिर वन सिक्सटी, फिर वन फिफ्टी और फिर वन फोर्टी। क्यों टेन टेन माइनस कर रहे हैं, माइनस टेन कर रहे हैं ना हमारे सब में, माइनस सिक्सटीन लिखा गया, ठीक है। अब पैटर्न को कंटिन्यू करना है, अब हमें समझना है कि क्या कर रहे हैं। देखिए फाइव फिफ्टी में फिर फाइव सिक्सटी और फिर फाइव सेवेंटी, तो क्या क्या हो रहा है, टेन टेन ऐड होता है, है ना। फाइव फिफ्टी में आप टेन ऐड करेंगे तो फाइव सिक्सटी बनेगा, फाइव सिक्सटी में टेन ऐड करेंगे तो फाइव सेवेंटी बनेगा, फाइव सेवेंटी में टेन ऐड करेंगे तो क्या बन जाएगा, फाइव एट्टी। फिर इसमें टेन ऐड करेंगे फाइव नाइन्टी, इसमें टेन ऐड करेंगे सिक्स हंड्रेड, इसमें ऐड टेन ऐड करेंगे तो सिक्स हंड्रेड टेन, ठीक हो गया। अब nine ten, nine hundred ten, nine twenty, thirty, तो इसमें भी टेन टेन ऐड हो रहा है, तो नाइन फोर्टी के बाद नाइन फिफ्टी, फिर नाइन सिक्सटी, फिर उसके बाद नाइन हंड्रेड सेवेंटी, इसके बाद नाइन हंड्रेड एट्टी। तो इस तरीके से आप लोग कर देंगे।
फिर nine hundred two hundred nine two hundred seven two hundred five तो क्या हो रहा है? टू टू माइनस हो रहा है। टू हंड्रेड नाइन में से टू माइनस करेंगे तो two hundred seven two hundred seven में से टू माइनस करेंगे two hundred five two hundred five में से टू माइनस करेंगे तो टू हंड्रेड थ्री फिर टू माइनस करेंगे टू हंड्रेड वन फिर टू माइनस करेंगे वन हंड्रेड नाइन्टी नाइन फिर टू माइनस करेंगे वन हंड्रेड नाइन्टी क्या हो जाएगा? वन हंड्रेड नाइन्टी सेवन अब इसमें क्या हो रहा है? वन वन प्लस हो रहा है four hundred one four hundred two four hundred three तो फिर four hundred four four hundred five ये ज़ीरो है, फिर फोर हंड्रेड सिक्स फिर फोर हंड्रेड सेवन इस तरीके से आप कर सकते हैं। नेक्स्ट है लेज़ी क्रेजी शॉप देखिए फाइनली हमारा चैप्टर अब ज़्यादा नहीं बचा है ऑलमोस्ट ख़त्म सा ही हो गया है। वीडियो काफ़ी बड़ा हो गया है इसमें ना, चलो फटाफट कंप्लीट कर लेते हैं, फटाफट से हो जाएगा हमारा। तो इसमें हमें क्या करना है? जो है find out how many packets of tens hundred and loose items each animal will take fill in the blanks तो इसमें क्या मतलब करना है हमें कि कितने आइटम्स जो हैं लेके जाएगा। इसमें क्या है, ये एक शॉप है जिसमें lazy crazy gifts things only in packet तो पैकेट्स में चीज़ें देते हैं। कैसे एक पैकेट्स में, या तो टेन की उसमें हो या तो टेन रुपीज़ की होगी या हंड्रेड की होगी, इस तरीके से और कुछ लूज आइटम्स भी देते हैं। तो कैरेट कितनी है? कैरेट क्या है? सौ पैकेट्स जो है पैकेट्स ऑफ़ हंड्रेड इतना है। पैकेट्स ऑफ़ हंड्रेड सौ रुपये का है। पैकेट्स ऑफ़ टेन जो है वो चार ले रहे हैं, है ना? और लूज पैकेट्स में वो तीन कैरेट दे रहे हैं तो वन फोर्टी थ्री बन रहा है। कैसे वन फोर्टी थ्री बना? देखिए, ये हंड्रेड है, फिर हंड्रेड में प्लस किया आपने कितना? Ten plus ten plus ten plus ten ten four times है तो फोर्टी। फिर आपने कितना ऐड किया? वन टू थ्री, तो क्या बन गया? वन फोर्टी थ्री हमारा बन गया ऐसे करके। तो आप क्या करेंगे? टू हंड्रेड टेन बनाना है हमें, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे? आ, किस तरीके से बनेगा? देखिए टू हंड्रेड टेन आप देखिए तो एलिफेंट है, एलिफेंट का हम लोगों को क्या बनाना है? टू हंड्रेड टेन बनाना है। तो यहाँ पे आप कर सकते हैं टू हंड्रेड यहाँ पे आ जाएगा, है ना? और आप क्या कर सकते हैं, एक पैकेट यहाँ पे ले सकते हैं टेन, और लूज़ आइटम हमने लिया ही नहीं इसका, है ना? और तो बस इजीली हम लोग का बन गया कितना, टू हंड्रेड टेन बन गया। टू फोर्टी टू कैसे बनाएंगे? तो टू हंड्रेड यहाँ पे बना लेंगे, चार पैकेट यहाँ पे बना लेंगे तो फोर्टी हो जाएगा यहाँ पे, और दो पैकेट यहाँ बना लेंगे टू फोर्टी टू हो जाएगा। तो इस तरीके से हम लोग बना सकते हैं। हम्म, अब टू फोर्टी टू हो गया इसका। अब नेक्स्ट है किसका, फाइव हंड्रेड फिफ्टी टू। तो फाइव हंड्रेड फिफ्टी टू कैसे बनाएंगे? फाइव हंड्रेड यहाँ बना लेते हैं इतने पैकेट, ठीक है, फिफ्टी यहाँ बना लेते हैं और टू यहाँ बना लेते हैं, तो फाइव हंड्रेड फिफ्टी टू हो जाएगा। तो एलिफेंट क्या हो जाएगा, टू हंड्रेड प्लस टेन, इसका हो जाएगा मंकी का two hundred plus forty plus two, और इसका हो जाएगा फाइव हंड्रेड फिफ्टी और टू। तो कितने कितने पैकेट्स हो जाएंगे? तो पैकेट्स ऑफ आप लिख दीजिए packets of two hundred, packets of आपको ऊपर लिखना है, बाकी मैंने आपको बता दिया है, पैकेट्स ऑफ पैकेट्स ऑफ करके हो जाएगा ये। नेक्स्ट है lazy crazy Also has a crazy crazy का मतलब होता है पागल, है ना? तो इसमें है lazy crazy has a crazy way of taking money he takes only hundred rupee ten rupee और वन रुपी कॉइन तो फोर फोर ट्वेंटी है तो कितने हंड्रेड रुपी लेंगे? तो हंड्रेड रुपी के फोर नोट लेंगे और टेन टेन रुपी के टू नोट लेंगे और कॉइन बस कॉइन की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो कितने? फोर हंड्रेड रुपीज़ के नोट्स होंगे और टू जो है वो टेन रुपीज़ के नोट्स होंगे। तो वन फोर्टी में जो है वन जो है हंड्रेड रुपी का नोट होगा, वन हंड्रेड रुपी का नोट होगा। हम्म और कितने फोर जो है टेन रुपी के नोट होंगे और थ्री जो है कॉइन्स होंगे, है ना। इसमें क्या होगा, टू फोर्टी टू में जो हंड्रेड हैं वो कितने होंगे, टू नोट जो हैं हंड्रेड के होंगे और फोर नोट जो हैं टेन के होंगे और टू रुपीज़ लूज़ में होंगे। इसमें क्या होगा, फिफ्टी फाइव में आ, ऐसे करके इसमें हंड्रेड के तो नोट्स होंगे नहीं, फाइव नोट जो है वो टेन टेन के होंगे और फाइव रुपीज़ खुले होंगे। तो फाइव नोट होंगे टेन के और फाइव रुपीज़ होंगे खुले वन वन रुपी के, वन वन के फाइव सिक्के होंगे। अब who I am match with the number, I come between forty and fifty and there is a five in my name. तो फोर्टी और फिफ्टी के बीच में आता है और फाइव नेम के बीच में आता है, तो क्या हो जाएगा फोर्टी फाइव। फिर I have, अब बस हमारा फाइनली हो ही गया है कंप्लीट, या फिर हम इसको नेक्स्ट वीडियो में देख लेते हैं क्योंकि ये भी काफ़ी सारा हो जाएगा, है ना, काफ़ी कुछ इसमें भी करने के लिए है। तो ये वाला अब हम लोग इधर से नेक्स्ट वीडियो में देख लेते हैं। Thank you.